हालो दोस्तों कैसे हैं आप सेब आज आप लोगों को अपने गाउं में घुमाने वाला है देखिए उत भाय तहура चुकर खला झार रहे हैं जहां हमारी भैंसिया रहती है न कि भैंसिया को दिखाएंगे धिक ए भैंसिया कि रहने का स्थान दोस्तों 16 तारिक को था और 16 को क्या हुआ पॉस्पंड हुआ था ठीक है तो 16 वाला पॉस्पंड होने से अब हमारा जो एक्जाम है 16 वाला अब हो चुका है भाई 19 को ठीक है तो 19 को एक्जाम देने के बाद हम फिट से आ जाएंगे और आप लोगी क्लासों को कांटेन्यू कर तो चलीगा मटर खाने मटर कहां बहां इन वाल चलाली आई चला हमका कईसी चल्पा मेड़े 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 चल्पेटा भूर अज़ा को कि अकोड़ के अज़ा को सब्सक्राइब अपस्ति प्रणिकर्ट कानव थे ज़ती हो डिए तोड़ा यह तोड़ा है देखिए इन्हां दिखावा देखिए बिटा तहाँ देखिए खाए लिए एक खे तो खाए दो देखिए दोस्तों अलाजी यहां पर लच चुछ जिए अ मतर खा रहें चीमी चीमी ना काहो काहें बिटाई चीमी कहां कि आई आई दो त्रवान बाना बिटा जाए नहीं काई खाव ठाव ठाव नहीं दूट खावा रहां तो दोड़ी कलेगा आए अच्छा वूँ देखिए यह हमारे लच्छ बेटा है और रोली बिटिया है हां बिटिया दाना पड़ावा तो लई यहां तुखाई चुके नहीं अब हां तो जा दूसरा लई का बेटा देखिए लोग मटर लेने गए हैं तो मटर आप लोग नहीं दिख रहा हो भाई यहां पर दिखाते हैं देखिए है भाई यह मटर भाई अब यह सबजी वाली मटर भाई बाकी आलू अगयरा सारी चीजी बोई गहीं हैं दोस्तों यह आलू यह आलू अधि पड़ी नहीं था आलू अधि ठाके ना गवलों को दूरी रहा हमारा अलू का खेट अब हम लोग मटर खा लिए बिटा चलो लच्छे आओ चलाएं आपटा आवा नचल बागा चला आवा अरे भाईया बस करा नहीं पापा मरी ही बागी हां आवा आवा दोस्तों यह आपको जो पेड़ सूखा हुआ दिख रहा है इस पे आकासी विजली गिरी थी भाईय और मैंने आप लोग को बताया था आकासी विजली जब तक ग्रांडेट नहीं होती है तब तक उस पे पूरा अपना इफेक्ट डालती है और देखेगा मैं आ हुआ पार्ट है थोड़ा सा बै कैमरा करके मैं दिखाता हूं लेकिन आप लोग देखेगा आकासी विजली गिरी वहां पे जो है जहां पे टूटा हुआ है यहीं से मतलब यहीं पे गिरा था पूरा एकदम यहां तक जल गया था तो भाई आप लोग बोल रहे थे भैसिया लोग देखने के लिए भैसिया नहीं जानते हैं तो भैसिया हम आप लोगों को दिखा देते हैं वहीं चाहिए देखे कई सी देख रही है खा जाएगी का हमें भाई है डर रही भाई के देख यह एक वहां तही ब्युच दिए हमारे घर बाले और घास थे माकी उपले वहा पापा जी नहीं जानते हैं कि हम आप लोगों को पढ़ाते हैं ठीक है तो इसलिए हम नहीं चाहते हैं कि वह भी मतलब हमारा जो है सिस्टम पूरा जान जाए और दिक्कत हो जाएगे हमारे लिए तो हम क्यों पढ़ने के लिए हैं और आप को भी थोड़ी बहुत प्लासेस करा देते हैं भाई विसारी हमारी मतलब की इधर दोहर मतलब घर वाले नहीं जानते लेकिन अवर लोग तो जानते हैं लेकिन पापा जिस दिन जानेंगे उस दिन हमें कुछ तो कुछ करना पड़ेगा भाई ठीक है विसे के लिए हम आ चुक